नमस्कार दोस्तों, English Council में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हम स्टडी करेंगे संवेदना, सांत्वना, प्रोत्साहन सूचक वाक्यों के बारे में, यानी condolence, consolation, encouragement, indicator sentences. ये हमारे सेंटेंसेस कहाँ यूज किए जाते हैं? जब कहीं कोई किसी की डेथ कर जाता है, एक्सपायर कर जाता है, उस कंडीशन में आप कैसे उनको सांत्वना देंगे, कैसे उन्हें प्रोत्साहन देंगे, कैसे मतलब साहस देंगे, उनका कैसे ढांढस बधाएंगे, तो इस कंडीशन में हम इस क्लास में आज सीखेंगे हम। तो हमारे पास में पहली वर्ब है, हमारी सबसे पहली वर्ब है कंडोल। तो कंडोल यानी condolence, कंडोल से बना है condolence, जिसका मतलब होता है, कंडोल का मतलब होता है शोक प्रकट करना, दुख प्रकट करना, रोना बिलखना, ठीक है, यानी मौन करना। कंसोल दूसरी है हमारी वर्ब कंसोल, कंसोल से बना कंसोलेशन, कंसोल से बना कंसोलेशन, जिसका मतलब होता है ढांढस बंधाना या ढांढस देना। जैसे किसी ने कुछ काम किया है और वो असफल हो गया उसमें, तो आप उनको दिलासा देते हैं, ढांढस देते हैं कि भाई चलो जो होना था सो हो गया, उसको छोड़ो। तो let bygones be bygones, जो होना था सो हो गया, let be gone be bygone, जो होना था सो हो गया, जो होना था सो हो गया। तीसरा वर्ड है हमारा एनकरेज, एनकरेज से बना है हमारा Encouragement, ठीक है, ये हमारी वर्ब है, वर्ब से बना है नाउन Encouragement. तो आइए देखते हैं पहला सेंटेंस हमारा क्या है। पहला सेंटेंस है मैं अपनी संवेदना सहानुभूति प्रकट करता हूं, यानी संवेदना या सहानुभूति। संवेदना को क्या बोलते हैं हम? सहानुभूति। तो मैं अपनी संवेदना सहानुभूति प्रकट करता हूं, I offer my condolences, I offer my condolences, मैं अपनी सहानुभूति या संवेदना प्रकट करता हूं। यानी कहीं आप दुख में गए, गमी में गए, तो आप उस समय अपने आप से बोलते हैं या फिर उन लोगों से जिनके यहाँ पे आप गए हैं बड़े आराम से आप बोलते हैं I offer my condolences. दूसरा वर्ड है ईश्वर आपको शक्ति दे, ईश्वर आपको शक्ति दे। भाई उनके साथ कुछ गलत हुआ है तो आप उनसे बोल सकते हैं ईश्वर आपको शक्ति दे। May God give you strength, may God give you strength, may God give you strength, ईश्वर आपको शक्ति दे। तीसरा हमारा सेंटेंस है उसकी आत्मा को चिर शांति मिले, यानी उसकी आत्मा को शांति मिले, चिर शांति मिले। मे हिज और हर, जब हमारा मेल की डेथ होती है तो हिज बोलेंगे, फीमेल की यदि डेथ वगैरह हुई है तो आप हर बोलेंगे, यानी किसी के साथ कुछ ऐसा हुआ है जो एक्सपायर कर गया है, मेल है फीमेल है, तो हिज या हर उसके हिसाब से हम जेंडर के हिसाब से लगा देंगे। तो may his soul get eternal peace, may His soul get eternal peace, यानी उसकी आत्मा को चिर शांति मिले। चौथा सेंटेंस है हमारा, ईश्वर में विश्वास रखो। आप उन्हें दिलासा देते हैं, have faith in God, have faith in God, ईश्वर में विश्वास रखो या बिलीव इन गॉड, ईश्वर में विश्वास रखो। पांचवा सेंटेंस है, प्रकृति का यही नियम है। आप उन्हें समझाने की कोशिश कर रहे हैं, आप कह रहे हैं भाई जो होना था सो हो गया, let be gone be by gone, जो होना था सो हो गया। तो प्रकृति का तो यही नियम है, this is the law of nature, this is the law of nature, प्रकृति का यही नियम है। सिक्स है, भाग्य को कौन बदल सकता है। What is allotted, what is allotted यानी जो लिख दिया, can not be blotted, उसे मिटाया नहीं जा सकता। कहने का मतलब है भाग्य को कौन बदल सकता है, what is allotted can not be blotted, भाग्य को कौन बदल सकता है। और इसको हम ऐसे भी बना सकते हैं, there is no armour against fate, यानी there is no armour against fate, fate मतलब भाग्य, भाग्य यानी किस्मत, फॉर्चून। सातवां सेंटेंस है, धीरज रखिए, have patience, धीरज रखिए, have patience, have patience. आठवां सेंटेंस है, हिम्मत न हारें, हिम्मत न हारें, do not lose heart, do not lose heart, हिम्मत न हारे। नौवां सेंटेंस है, चिंता से कोई लाभ नहीं, यानी आप चिंता कर रहे हो उससे कोई फायदा नहीं है, it is no use worrying, चिंता करने से कोई फायदा नहीं है, अब रोने बिलखने से कोई फायदा नहीं है, it is no use mourning. Mourn क्या होता है? मॉर्निंग, ठीक है, मौन क्या होता है? रोना बिलखना। दसवां सेंटेंस है, चिंता या फिक्र क्यों, वाई वरी, चिंता क्यों यानी वाई वरी। अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत, यानी it is it is no use of crying over crying over spilt spilt milk, यानी बिखरे हुए दूध पे अब क्या रोना, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। तो गाइस यही आज की हमारी क्लास है। यदि आपको क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you, thanks for watching.